बाबा बागेश्वर धीरेन शास्त्री देशी नहीं बलकि विदेशों में भी सुमार हैं शोश्र मीडिया पर बाबा धीरेन शास्त्री खुब चर्चा बटूरते हैं लाखों के संख्या में भक्त उनकी कथा और उनके दर्शन के लिए पहुशते हैं इन दिनों बाबा रामकथा के लिए नेपाल पहुचे हैं जहां उनके स्वागत के लिए लाखों की भीड देखने को मिली काटमांडू पहुशते ही जैश्वर राम के उद्धोश के साथ बाबा बागेश्वर का स्वागत किया क्या बता दे देवचुली में तीन देवसी रामकथा को सुनाने के लिए बाबा नेपाल पहुचे हैं बाबा बागेश्वर के एक जलक पाने के लिए भीड एरपोर्ट के बाहर खड़ी रही काटमांडू पहुचने पर बाबाबा बागेश्वर पशुपतिनात पहुचे और भगवान शिव के दर्शन पूजन भी किया धिरेशास्ट्रे नेपाल में मशूर हिंदूनेता बरुड चौधरी के निमंत्रड पर नेपाल पहुचे थे देउचुली में उनकी रामकथा का समापन आज होना है रामकथा का आयोजन नेपाल के बुटवल नारायर घाट मार्क सीजी इंडस्ट्रियल पार्क शास्त्वत धाम देउचुली में किया जा रहा है बड़ी संख्या में भीड को समालने के लिए कथा आयोजकों ने पुलिस के लावा सेकड़ कारकरताओं को भी जगा जगा पर तैनात किया है गाड़ियों की पार्किंग के लिए खुले मैदानों में तीन दिन के लिए रिजर्व किया गया है रामकथा के पहले दिन पंडित धीरेर शास्त्री ने नेपाल के लोगों को संबोधित करते हुए कहा यहां जन्मे लोग सभी लोगों को गर्व होना चाहिए क्योंकि यह एक ऐसी पुन्य भूमी है जहां पैदा होने वाले को अयोध्या नहीं जाना पड़ता है बलकि अयोध्या के राम को यहां आना पड़ता है उन्होंने यह भी कहा नेपाल भक्त को लेकर बयान देते हैं वो अकसर कहते हैं हिंदूस्तान मतलब हिंदू यह आते हैं राम कथा के दौरान पंडित घीरेंस रास्ती ने हिंदू ने था वरुड चौधरी की प्रसंसा की और उन्हें नेपाल में आमंत्रत करने के लिए धन्यवाद भी दिया बतादे कुसदि शिता राम भगवान की क्रपा से 2023 के गरतंत दिवस्त के पावन परग। 15 अगस्त को प्राता काल दस वजे तिरंगा यात्रा बेगम बाजार छत्री भागिन नगर हैदराबाद में जो हमारे बड़े ही प्रिय बाजे शुर्धाम के बड़े ही प्रिय स्री लट्डू यादव जी है और उनकी पूरी सेना है भगत सींग युवास सेना द्वारा जो एक उत्सव करवाया जा रहा है 15 अगस्त को उसमें हम जो है बेगम बाजार छत्री भाग नगर हैदराबाद में एक घंटे के लिए आ रहे हैं जाग इस खबर पर आपकी क्या रहा है हमें कमेंट कर ज हुले